मथानिया थाना शेतर के तिमवरी गस्वे के पास सोमवार दोपहर हरिदवार जारी एक स्लिपर बस जीब से टकरा कर पल्टी खा गई हाथसे में नौ यातरी घायल हो गए जिने इलाज के लिए स्थानिय स्वास्ते केंडर लाया गया हाथसे में दादी और पोती के इलाज के लिए जोश्पूर के लिए रैफर किया गया हाथसा सामने से आ रही जीब को साइड देने के चलते हुआ पलिस के अनुसार एक प्राइविट स्लिपर बस दोपहर में हरिदवार के लिए रवाना हुई तिमवरी के पास मथानिया रोड पर बस ड्राइवर ने गाड़ी को ओवर टेक करने का प्रयास किया उसी दोरान सामने से आ रही एक जीब से टकरा गई उससे बशने के लिए ड्राइवर ने बस रोड से नीचे उतारने का प्रयास किया इसी दोरान बस जीब से टकरा गई और इसके बाद अनियंत्रित होकर पल्टी खा गई सूच्रा मिलने की बाद आसपास के ग्रामिन और थाना अधिकारी राजीव भादू भी मौके पर पहुँचे हास्य में पांचला निवासी पूजा पत्नी जगदंबा राम, हीरा पत्नी भगा राम, प्रेमा राम पुत्र रेवत राम, बाना का बास निवासी गुजर राम, खावडा निवासी नीमबा राम, मनीशा, अमरा राम, सुप्रिया और केशव राम घायल हो गए जिने अस्पताल के लिए मथानिया की गवर्मेंट हॉस्पिटल में भेजा गया प्राथविक उपचार के बाद सभी को घर भेज दिया गया इसके बाद दूसरी बस से यात्रियों को रवाना किया गया खि़लाल मामला दर्ज नहीं करवाया गया है